नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Rakhi lamba. एक तरफ दिल्ली सीएम Arvind kejriwal आगामी चुनावों की तैयारी में जुटे हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ केजरीवाल के शीश महल मामले में एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं, जिनसे केजरीवाल पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लग रहे हैं। आपके दो नेता फिलहाल जेल में हैं, वो भी भ्रष्टाचार के आरोपों में। पहले हैं सत्येंद्र जैन और दूसरे हैं Manish Sisodia. दोनों ही नेता सरकार में बड़े पदों पर थे और दोनों पर ही बड़े बड़े घोटालों का आरोप है। केजरीवाल ने सत्ता में आने के बाद से जितनी ईमानदारी की बातें कही थी, वो बातें इन दोनों नेताओं के जेल जाने से खोखली साबित हुई हैं। और अब आपके राष्ट्रीय संयोजक Arvind kejriwal पर शीश महल मामले में जनता के पैसे खाने का आरोप लगा है। कहा जा रहा है कि आंखों में पीएम जैसा आवास में रहने का सपना लिए Arvind kejriwal ने अपने शीश महल में करोड़ों खर्च कर दिए थे। आरोप है कि इस भ्रष्टाचार की कहानी को छुपाने के लिए केजरीवाल ने कई कोशिशें भी की, यहां तक कि मीडिया को दबाने की भी कोशिश की गई, लेकिन सच सभी के सामने आ गया। दिल्ली सीएम के शीश महल को लेकर रोजाना नए नए खुलासों ने केजरीवाल की मुश्किलों को बढ़ा दिया है और अब दिल्ली के सतर्कता विभाग ने पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों को नोटिस जारी कर दिया है। रेनोवेशन मामले में सात पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। इन अधिकारियों पर बड़े एक्शन की तैयारी भी की जा रही है। अधिकारियों पर आवास के रेनोवेशन के दौरान नियमों में कथित तौर पर घोर उल्लंघन का आरोप लगा है। रेनोवेशन के काम से जुड़े इंजीनियर्स और पीडब्ल्यूडी से जुड़े अधिकारियों को अपने काम के बारे में पूरी जानकारी देने के लिए ये नोटिस जारी हुआ है। अधिकारियों को जवाब देने के लिए पंद्रह दिन का समय भी दिया गया है। इस नोटिस में कहा गया है, शीश महल बनाने में शामिल इंजीनियर्स को नोटिस। पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों ने विभाग की फाइलों में दर्ज किया है कि मुख्यमंत्री की आवश्यकता के अनुसार इंटीरियर के ड्राइंग में बदलाव किए गए हैं। इस परियोजना में कुल किए गए काम और स्वीकृत राशि में बड़ा अंतर पाया गया है। मुख्यमंत्री की आवश्यकता के अनुसार घर की साज सज्जा को लेकर डिजाइन में बदलाव किए गए हैं, जिसके बाद कुल किए गए काम और स्वीकृत राशि में बढ़ोतरी हुई है। मतलब साफ है कि केजरीवाल जैसा चाहते थे उस तरीके से इस घर को बनाया गया और उसे सजाया भी गया। इसमें जितना पैसा लगा उसमें और जितना स्वीकृत किया गया उसमें बड़ा अंतर है और ऐसी स्थिति में अधिकारी नप सकते हैं। इतना ही नहीं, इस नोटिस के अनुसार किसी भवन योजना को मंजूरी नहीं दी गई थी, तो बड़ा सवाल यह है कि यह भवन कैसे बनाया गया। नोटिस में इसकी जानकारी देते हुए बताया गया है, पुराने ढांचे को बिना सर्वेक्षण रिपोर्ट के ध्वस्त कर दिया गया था और पीडब्ल्यूडी द्वारा बनाए गए नए भवन के लिए किसी भवन योजना को मंजूरी नहीं दी गई थी। मुख्यमंत्री के इस आवासीय परिसर का निर्माण नियमों का उल्लंघन करके किया गया है। इस परिसर का निर्माण आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी दिशा निर्देशों के तहत निर्धारित मानदंडों के अनुसार दी गई अनुमति से ज्यादा बड़ा है।
नोटिस के जरिए पीडब्ल्यूडी अधिकारियों को इस पूरे मामले में अपना पक्ष रखने के लिए कहा गया है। सतर्कता विभाग का कहना है कि इस परिसर में निर्माण में सामान्य वित्तीय नियमों, सीपीडब्ल्यूडी मैनुअल और सीवीसी दिशा निर्देशों के घोर उल्लंघन किए गए हैं। दिल्ली के सीएम Arvind kejriwal पीएम मोदी के खिलाफ माहौल बनाने में व्यस्त हैं, लेकिन उनकी अपनी दिल्ली में क्या हो रहा है शायद इस बात से वो अनजान हैं। अपने सरकारी बंगले को लेकर केजरीवाल की परेशानियां लगातार बढ़ती जा रही हैं। ऐसे में बेहतर होगा कि केजरीवाल सबसे पहले दिल्ली पर और अपने खिलाफ हो रही कार्रवाई पर ध्यान दें। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। नमस्कार।